हाय एवरीवन, सो आज की वीडियो में हम Coding Question सॉल्व करने वाले हैं जो कि IBM Codeknack में पूछा गया है। ठीक है, इसी बार पूछा गया है, जस्ट अभी एक सप्ताह पहले ही एग्जाम हुआ था, हमारे ग्रुप में एक क्वेश्चन आया था। तो जो लोग भी आ रहे हैं, सो इसको मैं सॉल्व करके जस्ट आपको बताना चाहता हूँ कि किस टाइप से आप क्वेश्चंस रिसीव कर सकते हो, कैसे आपको सॉल्व करना होता है, थोड़ा सा आपको आइडिया लग जाएगा। तो क्वेश्चन को देखते हैं। तो क्वेश्चन देखो, जो क्वेश्चन है वो ये बोल रहा है कि बेसिकली काफी बड़ी स्टोरी लिखी है, लेकिन मैं आपको समराइज कर देता हूँ, आप पॉज करके पढ़ सकते हो। तो देखो, क्वेश्चन ये बोलना चाह रहा है कि एक क्लॉक है, ठीक है, एक क्लॉक है, क्लॉक को हम जानते हैं, तो क्लॉक चलती है zero zero then colon zero zero colon zero zero, तो that is hours minutes and seconds में। ठीक है, अब ये जो क्लॉक है ये खराब है, इसमें ये जितना भी ये आवर मिनट और सेकंड दिया है, इसमें कोई भी एक पोजीशन ब्लैंक हो सकती है। अब उस ब्लैंक पोजीशन को हमें फिल करना है with minimum and maximum value. अब मैं आपको समझा देता हूं कि आपको इसमें बेसिकली करना क्या है। तो देखो, इसको एक बार अच्छे से समझ लेते हैं। तो सपोज एक जो वैलिड टाइम है, मैं एक एग्जांपल ले रहा हूं, सपोज एक क्लॉक है जो ये है, ठीक है, इसको हम बोल रहे हैं आवर, ये है मिनट और ये है second, that is H H, M M और एस एस। अब ये, ये बोल रहा है कि सपोज, जैसे मैं मानता हूं, जैसे सुबह के मान लो दस बज के पंद्रह मिनट हो रहे हैं, तो हम उसको कैसे लिखेंगे, टेन फिफ्टीन और सपोज तीस सेकंड हो रहे हैं तो थर्टी। ठीक है, तो ये एक वैलिड टाइम है, आप देख सकते हो क्लॉक में ये सुबह के दस बज के पंद्रह मिनट और तीस सेकंड हो रहे हैं। बट अब ये बोल रहा है ये क्लॉक जो है ये डैमेज्ड है, इसमें कोई भी एक पोजीशन खराब हो सकती है, उसको हमको मिनिमम और मैक्सिमम टाइम से भरना है। तो सपोज मैं अगर यहाँ पर एग्जांपल लेता हूँ और बोलता हूँ कि सपोज ये जो पहली पोजीशन है ये डैमेज्ड हो गई और ये खराब हो गई, तो इस डैमेज्ड पोजीशन को हम कहेंगे एट। ठीक है, एट से हमने रिप्लेस कर दिया, ये हमारे इनपुट में आएगा और हमें टाइम कुछ ऐसा दिख रहा है। ठीक है, आप देख सकते हो। सो एट एट जीरो कॉलन पंद्रह और तीस, ये वाली पोजीशन है, ये डैमेज हो गई, हमें रंग से नहीं दिखाई दी। अब इसमें हम मिनिमम वैल्यू क्या भर सकते हैं, तो देखो मिनिमम वैल्यू हम इसमें भर सकते हैं जीरो, क्योंकि जीरो जीरो एक वैलिड टाइम है। और या फिर हम मैक्सिमम वैल्यू क्या भर सकते हैं इसमें, मैक्सिमम वैल्यू हम भर सकते हैं टू, क्योंकि टू से हो जाएगा ट्वेंटी। और अगर मैं वैलिड टाइम की बात करूं तो आपको पता है, देखो वैलिड टाइम जो आपका रहेगा वो कितना रहेगा इसमें, जो ये मिनिमम टाइम होगा आपका zero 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 zero, और जो आपका मैक्सिमम टाइम होगा वो होगा two three then five nine then five nine, ये आपका मैक्सिमम टाइम होगा। तो इसमें मैक्सिमम वैल्यू क्या आ सकती है पहली पोजीशन पे, टू आ सकती है, क्योंकि आवर्स फॉर्मेट में अगर बात करें तो twenty three five nine five nine ये अपन का मैक्सिमम होगा। तो इस पोजीशन पे अपन क्या भर सकते हैं, टू भर सकते हैं। ठीक है, सपोज एक और एग्जांपल पे यही दस बज के पंद्रह मिनट तीस सेकंड हो रहे हैं, और सपोज हम एग्जांपल लेते हैं कि जो सेकंड पोजीशन है इस पर ब्लैंक आ गया, जो हमारी क्लॉक खराब है, तो ये कुछ ऐसी दिखेगी हमें one eight then fifteen and then thirty.
अब इसमें क्या करना है, हमें इस एट की जगह एक वैलिड पोजीशन भरनी है, तो इसकी जगह हम मिनिमम क्या भर सकते हैं, मिनिमम भर सकते हैं हम जीरो, तो ये हमारा टाइम बिल्कुल यही आ जाएगा। और मैक्सिमम क्या भर सकते हैं, मैक्सिमम हम भर सकते हैं नाइन, क्योंकि इसके लिए वैलिड नाइन होगा मैक्सिमम वैल्यू, ठीक है। तो बेसिकली अपन को वैलिड कॉम्बिनेशन में उस वाली पोजीशन को भरना है। एक और एग्जांपल लेते हैं इसी में, जैसे सवा दस बज रहे हैं, इसमें सपोज ये पांच वाला है, अगर इसकी जगह सपोज एट है तो अपन का क्या होगा, अगर इसकी जगह एट है तो आप देख सकते हो इसमें जो अपन का मिनट है मैक्सिमम वो कितना आएगा, जीरो भर सकते हैं अपन, और जो मैक्सिमम आएगा वो आएगा नाइन, तो ये आंसर अपन का बन सकता है। बट यहाँ पर इस क्वेश्चन में एक कैच है जो कि अपन जिसको बोल सकते हैं एज गेस, वो ये क्या है, देखो अपन का ये जो मिनट वाला सेक्शन है ये पूरा 59 चल रहा है, तो इसमें अपन बोल सकते हैं ये जो लास्ट वाली पोजीशन है इसकी जो मिनिमम वैल्यू होगी अगर ब्लैंक आती है तो वो जीरो होगी। अपन सेकंड्स की बात कर रहे हैं, ठीक है, यहाँ सेकंड्स की बात कर रहे हैं। सो लास्ट वाली जो पोजीशन है उसकी मिनिमम वैल्यू जीरो होगी और मैक्सिमम वैल्यू अपन की नाइन होगी, ठीक है। ऐसे ही जो अपन की इससे फर्स्ट वाली पोजीशन है सेकंड की, उसकी अपन की मिनिमम वैल्यू क्या होगी, जीरो, और जो मैक्सिमम वैल्यू होगी वो अपन की फाइव हो सकती है, ठीक है, क्योंकि मैक्सिमम वैल्यू अपन की ये जा रही है और मिनिमम वैल्यू अपन की ये है, ठीक है। तो अपन इसको देख के चल रहे हैं। ऐसे ही अब अपन मिनट्स में बोल सकते हैं कि मिनट्स में ये वाली मिनिमम वैल्यू है और ये मैक्सिमम वैल्यू है, ये वाली मिनिमम वैल्यू है और ये मैक्सिमम वैल्यू है। अब यहाँ पर एक कैच है, यहाँ पर अपन की जो मिनिमम वैल्यू है वो अपन की दो वैल्यूज हो सकती हैं। अगर अपन की फर्स्ट पोजीशन पे यहाँ पर टू है, अगर अप, अपन की यहाँ पर फर्स्ट पोजीशन पे मतलब मिनिमम वैल्यू तो यहाँ पर जीरो जीरो ही होगी, सॉरी, लेकिन मैक्सिमम वैल्यू दो हो सकती है। अगर यहाँ पर फर्स्ट पोजीशन पे टू है तो अपन की जो ये सेकंड वाली वैल्यू होगी इसमें मैक्सिमम वैल्यू होगी थ्री, अदरवाइज अपन की नाइन भी हो सकती है। क्यों, नाइनटीन एक वैलिड टाइम है, बिल्कुल वैलिड टाइम है, लेकिन कब वैलिड टाइम है, जब आगे वन है। लेकिन ट्वेंटी नाइन एक वैलिड टाइम नहीं है, आगे अगर टू आ गया तो अपन का जो नाइन है ये इनवैलिड हो जाएगा, अपन की सेकंड पोजीशन इनवैलिड हो जाएगी अगर आगे टू आ गया। मतलब अगर सेकंड पोजीशन, अगर फर्स्ट पोजीशन पे टू है तो ये जो अपन की सेकंड पोजीशन है इसमें जो वैल्यूज हैं इसमें ये केवल जीरो से थ्री ही जा सकती है, समझ रहे हो आप, जीरो से थ्री ही जा सकती है, ठीक है। तो ये एक कैच है, ये एक एज केस है। अब इसको सॉल्व देखो काफी तरीकों से किया जा सकता है, मैंने सबसे सिंपल वे में सॉल्व किया है क्योंकि देखो इसमें कोई ऑप्टिमाइजेशन अपन को नहीं करना है। तो अपन सॉल्यूशन देख लेते हैं, बहुत सिंपल सा सॉल्यूशन है, I hope आपको क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। तो जो मैंने सॉल्व किया है तो आप देख सकते हो कि ये जो अपन का इनपुट है, अपन यहाँ से इनपुट जा रहा है और अपन इसको इस फंक्शन में सॉल्व कर रहे हैं, ठीक है। इस वाले फंक्शन पे अपन सॉल्व कर रहे हैं। आप अगर चाहो तो साथ साथ में टाइप कर सकते हो। मेन फंक्शन मैंने लिखा हुआ है जिसमें ये वाला इनपुट है और इसको अपन भेज रहे हैं सॉल्व क्लॉक वाले फंक्शन में। मैंने ऊपर एक और फंक्शन बना रखा है that is answer. ये आंसर क्या कर रहा है, ये आर ले रहा है, मिनट ले रहा है और सेकंड ले रहा है और इसको केवल फॉर्मेट में रिटर्न कर रहा है, hour plus colon plus minute colon and second, जिससे अपन क्या कर सकते हैं, अपन आर मिनट्स और सेकंड्स को भेज के पूरे फॉर्मेट में टाइम ले सकते हैं, ठीक है। क्योंकि फिर अपन को बार बार ये नहीं करना पड़ेगा ना, इसके लिए मैंने इसके लिए एक सेपरेट फंक्शन क्रिएट कर दिया है। नाउ अपन मेन फंक्शन पे आ जाते हैं दैट इज सॉल्व क्लॉक, जिसमें अपन को स्ट्रिंग में इनपुट मिल रहा है दैट इज our time, जो भी अपन का टाइम मिल रहा है। तो सपोज अपन एक एग्जांपल लेके चलते हैं, यहाँ पर अगर अपन का टाइम मिल गया है अपन को टेन, ठीक है, एट five and colon and fifty nine suppose. अब इसमें जो आप देख सकते हो ये जो एट है ये अपन को फिल करना है। तो सबसे पहले अपन क्या करते हैं, इसमें से सबसे पहले ये जो सेकंड्स वाला पार्ट है इस सेकंड्स को एक्सट्रैक्ट करके एक स्ट्रिंग में डाल देते हैं, that is seconds. तो अपन ने क्या किया, इनपुट पे सब स्ट्रिंग का फंक्शन लगा दिया और जो लास्ट वाला पार्ट है अपन ने सेकंड का वो अपन ने एक्सट्रैक्ट करके डाल दिया सेकंड्स में। जो मिनट्स वाला पार्ट है मिनट्स वाला एक्सट्रैक्ट करके स्ट्रिंग्स में डाल दिया मिनट्स में, और जो आवर्स वाला पार्ट है आवर्स वाला एक्सट्रैक्ट करके डाल दिया आवर्स में। तो ये तीनों सेपरेट हो गए। अब इन तीनों को सेपरेट करने के बाद अब अगर आपको सब स्ट्रिंग फंक्शन पता है तो आपको पता होगा ये कैसे वर्क कर रहा है। सिंपली स्ट्रिंग पे बस अपन ने पोजीशन के हिसाब से इसको एक्सट्रैक्ट कर लिया है, ठीक है। तो अपन का टाइम आ जाएगा जो भी अपन ने एक्सट्रैक्ट किया है वो आवर्स, मिनट्स और सेकंड्स की फॉर्म में। देन टॉकिंग अबाउट अपन को दो आंसर प्रिंट कराने हैं, एक तो मिनिमम आंसर प्रिंट कराना है और एक अपन को आउटपुट कराना है मैक्सिमम आंसर, कि मिनिमम टाइम क्या हो सकता है, मैक्सिमम टाइम क्या हो सकता है। तो बहुत ही सिंपल है, केवल अपन को if else statement लगा के वैलिड कॉम्बिनेशन लगाना है, लेकिन लास्ट वाला एज केस है तो उसको अपन सेपरेटली देख लेंगे। तो देखो अगर यहाँ जी ये वाली अगर मैं बात करूँ, ये वाली पोजीशन लास्ट वाली सेकंड की पोजीशन, इस पे क्या वैलिड टाइम हो सकता है, तो मिनिमम हो सकता है जीरो और मैक्सिमम हो सकता है अपना नाइन। तो अपन ने चेक कर लिया स्ट्रिंग की जो ला, लास्ट पोजीशन है, अगर उसका अगर उसका जो बस आप इस वाले एक को समझ गए तो आप पूरा क्वेश्चन समझ जाओगे, ठीक है। तो जो लास्ट वाला है सपोज उस पर अगर ब्लैंक है, मैं ये कह रहा हूँ कि ये कुछ ऐसा है, ठीक है, अपन का जो इनपुट है वो ऐसा है टेन फिफ्टीन फाइव एट, ठीक है। अब ये एट है तो अपन ये चेक कर रहे हैं क्या इस पे एट है, हाँ इस पे एट है। अब अपन को रिप्लेस करना है तो रिप्लेस कैसे करेंगे, मिनिमम वैल्यू जो होगी वो होगी जीरो, तो अपन ने कहा कि भाई इस पोजीशन को कन्वर्ट करके जीरो कर दो, ठीक है। और उसके बाद अपन ने स्ट्रिंग निकाल ली इस वाले फंक्शन में, इसमें पास कर दिया अपन ने आवर्स, मिनट्स और सेकंड्स, जिससे अपन को जो मिनिमम वैल्यू है वो रिटर्न हो जाएगी इसकी ten, fifteen and five zero. Maximum value क्या होगी, इसकी जगह बस नाइन कर दो, ये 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 वाली जो पोजीशन है इसकी जगह अगर अपन ने नाइन कर दिया तो मैक्सिमम वैल्यू हो जाएगी। फिर इसको अपन मैक्सिमम आंसर में स्टोर कर लेंगे, आंसर में पास कर देंगे अपन आवर्स, मिनट्स और सेकंड्स, जो कि अपन की स्ट्रिंग बना के अपन को दे रही है। बहुत सिंपल है। ऐसे ही जो सेकंड पोजीशन है उसकी वैलिड क्या हो सकती है, अब अपन यहाँ पे केवल वैलिडेशन लगा रहे हैं, इसको अपन कॉपी पेस्ट करके केवल वैलिडेशन लगा रहे हैं। जो सेकंड पोजीशन है ये वाली, इसकी जो मिनिमम वैलिड वैल्यू है वो क्या होगी, मिनिमम वैलिड वैल्यू होगी zero and maximum valid value क्या होगी, वो होगी फाइव। तो बस अपन ने जीरो करके जीरो से मिन आंसर निकाल लिया और फाइव करके फाइव से मैक्सिमम आंसर निकाल लिया। ऐसे ही जो ये आवर वाली पोजीशन है, आवर वाली पोजीशन पे अपन ने क्या किया, ये सॉरी मिनट्स वाली जो पोजीशन है, अगर मिनट्स पे एट है तो मिनट्स की जीरो और नाइन सेम ही होगी अपन की, मैक्सिमम मिनिमम वैल्यू होगी जीरो एंड मैक्सिमम होगी नाइन इस वाली पोजीशन पे जो ये वाली पोजीशन है मिनट की सेकंड वाली पोजीशन, और जो मिनट की फर्स्ट वाली पोजीशन है उस पर जो मिनिमम वैल्यू होगी वो होगी जीरो और मैक्सिमम वैल्यू होगी फाइव, क्योंकि अपन का जो फिफ्टी नाइन है वो मैक्सिमम वैल्यू है, ठीक है। और ये I think आपको समझ में आ गया होगा। तो फिफ्टी नाइन अपन का ये आ जाएगा और ये अपन का जीरो जीरो आ गया। नेक्स्ट जो आवर वाला रह गया, थोड़ा सा अपन का जो एज केस है इसको समझ लेते हैं। तो इस पर सिंपल सा काम किया हुआ है। तो देखो अपन चेक करेंगे कि क्या जो लास्ट वाला है, सपोज एग्जांपल लेके मैं समझाता हूँ। सपोज अपन को ऐसा दिया गया है, ठीक है, सो अपन के पास है टू एट, तो अपन इसको चेक करो कि यहाँ पर एट है, हाँ भाई इसमें एट है, ये अपन ने चेक कर लिया। तो अपन ये चेक कर रहे हैं कि लास्ट वाला कैरेक्टर क्या एट है आवर्स का, हाँ एट है। तो इसकी जो मिनिमम वैल्यू हो सकती है वो हो सकती है जीरो, ठीक है, जैसे हमने पहले डिस्कस कर, कर चुके हैं, मिनिमम हो सकती है जीरो, ठीक है भाई, कोई प्रॉब्लम नहीं है। हमने आवर्स की जो वैल्यू है मिनिमम उसको हमने रिप्लेस कर दिया जीरो से, लेकिन जो इसके पहले वाली वैल्यू है उसको हमें चेक करना पड़ेगा इस वाली को। अगर इसकी वैल्यू टू नहीं है, अगर इसकी वैल्यू टू नहीं है तो अपन इसमें डाल सकते हैं, मतलब मैक्सिमम वैल्यू जो है वो अपन नाइन डाल सकते हैं। और अगर टू है तो ये वाली पोजीशन की वैल्यू क्या बनेगी, थ्री बनेगी मैक्सिमम। तो बस ये करना है अपन को, ये कैच है इसमें थोड़ा सा। तो इसमें अपन को क्या करना है, अगर इसकी वैल्यू अपन की, ये अपन की मिनिमम तो जीरो आ गई, अगर इसकी वैल्यू अपन टू है, ये वाला अपन ने एक एडिशनल स्टेटमेंट लगा दिया और अपन ने बोला अगर इसकी वैल्यू टू है तो अपन वही मैक्सिमम में थ्री डालेंगे, अदरवाइज, अदरवाइज अपन मैक्सिमम में नाइन डालेंगे, ठीक है। और बाकी का सब कुछ सेम ही रहेगा। बाकी का अगर अपन का आवर का ये वाला है, ये वाली पोजीशन है, तो इसकी मिनिमम वैल्यू जीरो और मैक्सिमम वैल्यू कितनी है, टू है। बस ये अपन ने लिख दिया मिनिमम जीरो और लास्ट में अपन ने प्रिंट करा दिया मिनिमम आंसर और मैक्सिमम आंसर। सो इसका पूरा कोड मैं आपको प्रोवाइड करा दूंगा कमेंट सेक्शन में या फिर पिन कमेंट में प्रोवाइड करा दूंगा, जिससे आप चेकआउट कर सकते हो एक बार। क्वेश्चन I hope आपको क्लियर हो गया होगा। Thank you so much for watching this video.